आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया हुआ है कि ए किसी कार्य को 10 दिनों में समाप्त कर सकता है, ए की क्षमता बी से 20% कम है, तो बी उसी कार्य को कितने दिनों में समाप्त कर लेगा। देखिए कार्य और समय पर आधारित बहुत ही basic क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे ए और बी दो व्यक्ति हैं। देखिए अब मुझे ये दे रखा है कि ए किसी कार्य को 10 दिनों में कर लेता है, कितने लेता है, 10 दिन लेता है, और इनकी कार्य क्षमता में कुछ हमें संबंध दे रखा है ए और बी में। अगर बी सौ प्रतिशत काम करता है तो मुझे क्या दे रखा है, ए की कार्य क्षमता बी से बीस प्रतिशत कम है, यानी कि ये अस्सी प्रतिशत काम करता है। तो इनकी कार्य क्षमता में अगर मैं अनुपात लिखना चाहूँ तो देखिए ये क्या बता रहा है, कार्य क्षमता ही बता रहा है अस्सी प्रतिशत और सौ प्रतिशत। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, चार अनुपाते पाँच लिख सकता हूँ क्या, या फिर आठ अनुपाते दस लिखता, या फिर चार अनुपाते पाँच। यानी कि मैं कह सकता हूँ ए एक दिन में कितना यूनिट कार्य करता है, चार यूनिट, और बी पाँच यूनिट, ऐसा भी समझ सकते हैं। तो इनके लिए अगर मैं समय बोलूँ तो समय किस तरीके से होगा बताइए। समय जस्ट इसका क्या होता है, विपरीत होता है। मुझे पता है कि कार्य क्षमता और समय एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं, ठीक है, ये मुझे पता है। तो देखिए अब मैं यहाँ से ये कह सकता हूँ कि इनको समय कितना लगेगा, किस अनुपात में लगेगा, पाँच अनुपात चार के अनुपात में ये समय लेंगे इस कार्य को पूरा करने में। तो अब मैं, मुझे ये बताइए ए के लिए कितना समय हमें दे रखा था, दस। तो ठीक है, अगर मुझे दस चाहिए है, दस यूनिट समय चाहिए है, दस दिन चाहिए है, तो मैं दो का गुणा कर दूं, इधर भी दो का गुणा करना पड़ेगा, फिर बी के लिए भी, तो ये कितना आ जाएगा, ए को दस दिन लग रहे हैं, ये मुझे पता है, यानी कि मैं सही तरीके से गुणा कर रहा हूँ। और तो बी को कितने दिन लगेंगे, आठ दिन लगेंगे, यानी कि हमारा आंसर क्या आ गया, आठ दिन। ठीक है, यानी कि बी को कार्य करने में आठ दिन का समय लगेगा। ठीक है, तो मेरा कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही उत्तर है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।